बाद पता चला कि ये लड़का अपना ज़मीन पहले ही खरीद लिया बिना बताए, मेरे हस्बैंड को कुछ भी पता नहीं चला कि वो ले चुका है। और ये चीज़ उसकी माँ बताई, चुप, उसकी मदर बताई कि ये ले लिया ज़मीन। तब इसको बहुत ज़्यादा धक्का लग गया, बहुत बुरा लगा, बहुत। और इतना बुरा लगा कि उसे कुछ दिन बाद ही ये ज़मीन डन करके गया। ये वाला जन ज़मीन जो देख उख रहा था फट से, मैंने भी सुनाया, मौका मिला तो खूब सुनाया मैंने। और अभी भी मौका मिलता है ना मैं बहुत सुनाती हूँ, क्योंकि ये बंदा ना अपना फैमिली के नाम पे, अपने ये के नाम पे मुझे बहुत टॉर्चर करा है, बहुत ज़्यादा। हमेशा मेरे पास अपना भाई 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 सुन सुन के ना मेरे कान में दर्द हो गया। किसी भी रिश्ते को दोस्तों उतना ही अहमियत देना चाहिए जितना ज़रूरी हो। मैं तुम्हारी धर्म पत्नी हूँ, मुझसे तुम्हारा फ्यूचर है, वो तुम्हारा है, ठीक है, ब्लड रिलेशन है। मैंने कभी नहीं कहा ना किसी को छोड़ दो, लेकिन लोगों ने कहा कि मुझे छोड़। राधे राधे दोस्तों, preety chourasiya vlog में आप सभी का स्वागत है। दिव्यांका अभी आपने वरदान है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों रात के सात बज गए हैं और साढ़े सात बज रहे हैं और मैं ब्लॉगिंग बना रही हूँ अभी, क्योंकि कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, ना ब्लॉगिंग करने का मन करता है, ना खाना बनाने का, ना खाना खाने का। मतलब पता नहीं क्यों लाइफ ऐसा ऐसा टर्न आया है ना, एकदम एक्साइटमेंट बिल्कुल नहीं है, शून्य बिल्कुल। और फिर भी कहते हैं ना छोड़ दो ना किसू, फिर भी कहते हैं कि अपनी गाड़ी को धक्का लगाना है, पुश करना है, वही कर रहे हैं। कहाँ कॉकरोच है, कहाँ कॉकरोच है? मोबाइल में? हाँ, हाथ उठाओ, गिर जाएगा मोबाइल। मैं मोबाइल को कहीं फिक्स करती हूँ, ठीक है। और बाबू क्या करता है, धक्का वक्का लगा गिरा, फिर टच कर रहा है। बाबू छोड़ देना। हाँ भाग गया कॉकरोच, भाग गया, भाग गया, काट लेगा। इसका माथा में इतना ज्यादा एक्टिव एक्टिवनेस है ना, ए, क्या फिर फिर नहीं तो मत करो, सॉरी बोलो, सॉरी बोलो। अच्छा जाओ, जाओ, जो दीदी साथ खेलना जाओ। तरीके से मतलब मैं डेरा चेंज हो चुका था और जब पुराने वाले घर में थी उसी समय मेरा घर बनने का बाद स्टार्ट हो गया था। मैं सब जगह अपने मायके में रह रह के ऊब गई थी बिल्कुल, मेरा मन नहीं करता था कभी जाने का। और इतना मायके में रहोगे शादी के बाद तो मायके में वो वाली इज्जत नहीं मिल पाती है जो इज्जत लड़की को चाहिए होता है। और सारा इज्जत जो मेरा कचूमर करना जिसको कहते हो मेरा हस्बैंड कर दिया। अपना बाप घर तो लेके जाने का इसका औकात नहीं था, जब मन मन करे मेरे को मेरे माँ घर छोड़ दे, है ना। शादी क्या माई घर में रहने के लिए कोई लड़की करती है, नहीं ना, ससुराल ले जाओ तो कोई बात बने, बट इसको आसान वाला काम जहाँ लगेगा ना वही करेगा। इसको काम मेहनत नहीं करना है और बैठे बैठे क्रेडिट भी लेना है कि विकलांग लड़की से शादी किए। मैं ना सीरियसली जिस दिन से कमेंट करा ना बैठ के, आ, एक कमेंट आया था, उसके बिहाफ में ये कमेंट का रिप्लाई करा था मेरे बारे में कि ऐसे वैसे बोल के। अभी खाना मांगता है ना मुझे, मैं यही बोलती हूँ कि तुम विकलांग लड़की से खाना कैसे मांग सकते हो, तुमको तो मुझे दे के जाना चाहिए था, हटाओ, मुझे खिला के जाना चाहिए, मेरे घर का काम करके जाना चाहिए। मैं खूब ताने मारती हूँ, खूब कान से खून निकाल देती हूँ, क्योंकि तुझे मैं अगर एहसास नहीं करा रही हूँ, तुमने मेरे साथ इतना इतना प्रॉब्लम की, फिर भी मैं तुम्हारे बारे में कुछ नहीं बता पाई, तो अभी अभी तुम क्रेडिट लोगे तो मैं तो सुनाऊंगी ना सारी बातें लोगों को। जब बाहर जाओ, हाँ जाओ, भगाओ बाहर मच्छर को, जाओ। तो उसी समय घर बनना का बात शुरू हो गया था और इसका भाई आना जाना शुरू कर दिया था अप डाउन। तो मैंने भी कहा था कि चलो ठीक है, मेरा अलग बनवा देना, एक ही साथ ले लो, अलग बनाना, मैं अलग अपना पहले से ही लाइन अप करवा लूँगी, क्योंकि मुझे तो लोग लेके चलेंगे नहीं, मैंने सब कुछ देखा है उन लोगों का नौटंकी हर एक चीज़। तो ये माना मेरा हस्बैंड। <clears throat> और जब हम लोग ये वाले डेरे में आ गए तब भी घर वर बनने का बात हुआ, ज़मीन उमीन लोग दोनों साथ में ही देखता था हमेशा। पर दो तीन साल लगा इस चीज़ के लिए, मतलब घर ज़मीन उमीन देखने उखने में, बनाने में, मेरा घर बनने में। तो इन तीन सालों में मतलब मैं तो शुरू में स्टार्टिंग में इन सबके साथ में बनाने का प्रोग्राम था, मैंने ना नहीं कहा था, बट आंखें मेरी खुल गई, क्योंकि जैसे मेरा बाबू हुआ ना उसके बाद सबका रवैया मैंने देख लिया सबका। जैसे मेरा बेटा हुआ उसके बाद तो सबका नौटंकी शुरू हुआ, क्योंकि हिस्सेदार पैदा हो गया ना घर में। पहले तो बेटी थी सिर्फ, और जिस समय मैं पहली बार ससुराल गई थी ना तो मेरी सास हमको ताना भी मारती थी। उस समय शगुन डेढ़ डेढ़ साल की थी और उसी समय कमेंट पास कर दी थी कि तुम्हारी सिर्फ बेटी है जो दूसरे घर में चली जाएगी बोल करके, जबकि ये सारी बातें मेरे दिमाग में नहीं है। अब फिर भी लोगों का इतना तुच्छ वाली सोच सोच है। बाबू हुआ, प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ, फिर फाइनली उसका भी बेटा हुआ, मेरा देवर का। तो उस मेरा पहले हुआ बट वो लोग मेरे में नहीं आए, बट उसका हुआ। मैं बड़प्पन दिखाई, मैं गई, बात की, चीज़ें दी, लेकिन मुझे फुल्ली इग्नोर किया गया। उसके बावजूद भी मैं तो मेरे बच्चे के लिए कोई अगर दुश्मन भी आ करके एक परसेंट भी कर देगा ना, मैं दुश्मनी हटा दूंगी कि चलो ठीक है, बच्चे को तो देख रहा है, बट उन लोगों को क्या ज़रूरत है मेरा, उन लोगों को सब कोई सपोर्ट करने वाला है, फिर मैं तो ठहरी भाई, मेरी औकात क्या है। तो मुझे इग्नोर किया गया। और फिर फाइनली बात हुआ कि एक दिन पता चला, हमको बोला, वो सामने से फ़ोन किया लड़का देवर, अब बोला कि ज़मीन उमीन चलिए लेते हैं साथ में, लोन तो मेरा हस्बैंड ही भरता। तो हम बोले कि देखो ठीक है, साथ में तो बना लेंगे, लेकिन मेरी एक कंडीशन है कि घर का जो पेपर होगा वो मेरे नाम पे होना चाहिए। और मेरा देवर हमको ये बोल के फुसला रहा था कि देखिए हम लोग तो बाहर रहेंगे नहीं, मैं सोचता हूँ कि जब गांव जाऊँ हम लोग उससे पहले दोनों बच्चों के लिए बाहर घर बना के जाऊँ, ऐसा वो हमको उल्लू बना रहा था। अब जब तुमको घर बाहर रहना ही नहीं है तो फिर तुम मेरे नाम पे बनाओ ना, तुम क्यों अपने नाम पे बना रहे हो? हाँ, जो तुम पैसा लगाओगे, जो तुम मेहनत लगाओगे, जितना दिन चाहे तुम मेरे घर में रह सकते हो, तुमको कोई चीज़ का रोक टोक नहीं है। प्लस जो पैसा लगेगा मैं इन फ्यूचर दे भी दूंगी, मैंने ये भी शर्त रखा था। बट वो लड़का समझ गया कि अब ये उल्लू नहीं है, क्योंकि उल्लू उल्लू हमको बहुत बना चुका था। तो हम बोले कि नहीं, जब आपको रहना नहीं है तो फिर मेरा नाम से घर होना चाहिए और ये वाला लाइन मत बोलिए। तो ये समझ गया। फिर दो चार दिन, दो सप्ताह बाद पता चला कि ये लड़का अपना ज़मीन पहले ही खरीद लिया बिना बताए, मेरे हस्बैंड को कुछ भी पता नहीं चला कि वो ले चुका है। और ये चीज़ उसकी माँ बताई, चुप, उसकी मदर बताई कि ये ले लिया ज़मीन। तब इसको बहुत ज़्यादा धक्का लग गया, बहुत बुरा लगा, बहुत। और इतना बुरा लगा कि उसे कुछ दिन बाद ही ये ज़मीन डन करके गया। ये वाला जन ज़मीन जो देख उख रहा था फट से, मैंने भी सुनाया, मौका मिला तो खूब सुनाया मैंने। और अभी भी मौका मिलता है ना मैं बहुत सुनाती हूँ, क्योंकि ये बंदा ना अपना फैमिली के नाम पे, अपने ये के नाम पे मुझे बहुत टॉर्चर करा है, बहुत ज़्यादा। हमेशा मेरे पास अपना भाई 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 सुन सुन के ना मेरे कान में दर्द हो गया। किसी भी रिश्ते को दोस्तों उतना ही अहमियत देना चाहिए जितना ज़रूरी हो। मैं तुम्हारी धर्म पत्नी हूँ, मुझसे तुम्हारा फ्यूचर है, वो तुम्हारा है, ठीक है, ब्लड रिलेशन है। मैंने कभी नहीं कहा ना किसी को छोड़ दो, लेकिन लोगों ने कहा कि मुझे छोड़ दो, मेरे बच्चों को छोड़ दो। और अगर तुम वही लोग मेरे पास आके बड़ाई करोगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, कभी भी नहीं लगेगा। तुम उनको उसके दायरे में रखो, मुझे मेरे दायरे में रहने दो। कोई खिचड़ी बनाने का कोशिश नहीं करो कि मिक्स कर दे। मैं देखी, सब कुछ करके देखी, लेकिन कुछ भी रिजल्ट नहीं आया। तो इसके लिए सब लोग इसको आज लात मार दिया है। इसका जितना भी फैमिली पेरेंट्स लोग थे ना, सब लोग इसको ठुकरा दिया। बस इत-, इस बंदे की प्रॉब्लम यही है ना कि एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है, बस इसलिए इसको तकलीफ होता है। तो मेरे, मेरे पे फ्रस्ट्रेशन निकालता है। मेरा क्या है, मुझे कोई रिलेटिव्स नहीं पूछते हैं, ठीक है, मेरे को दुनिया में लोग नहीं पूछते हैं, बट इस बात का मुझे इतना परसेंट भी कहोगे ना कि दुख और तकलीफ है, कभी भी नहीं है। सबकी अपनी मर्जी है। अगर मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ तो तुम सब भी मेरे लायक नहीं हो। और ज़बरदस्ती मैं किसी रिश्ते में नहीं रहती हूँ, किसी भी रिश्ते में नहीं।
और यही होया हुआ है। और ये बंदा हमेशा मेरे पेरेंट्स, हमेशा मेरी खुशी, मेरा ये वो, इस लड़का को भी पता चल गया कि लोग इसे जितने भी रिश्ते नाते रखे थे ना, सब पैसा के लिए, सब पैसा के लिए। और मैंने इस पे बारीकी से जांच करना कहते हैं ना, वो किया है, मेरा एक्सपेरिमेंट कहता है और सारी चीज़ें, क्योंकि रिजल्ट सामने है। बच्चे दो दो हो गए, इतने बड़े हो गए। मेरे मुंह से जहर पहले नहीं निकलता था, मेरे पे कितना भी कुछ भी किया था ना, मेरे पे मैं इतना जहर नहीं उगालती थी, बट इन लोगों ने मुझे इतना मजबूर किया कि अब मैं इनके लिए कभी अच्छा बोल ही नहीं सकती हूँ, कभी भी नहीं। क्योंकि मेरे माइंड में अब ये सेट हो चुका है कि अब दूसरा बच्चा तीसरा बच्चा तो मैं पैदा कर नहीं रही हूँ, जो था यही। अगर ये लोग अभी हमको दस पंद्रह दिन करते ना, तो ये मैं जीवन भर याद रखती, जीवन भर। क्योंकि इन बच्चों को बड़ा करने में मेरी जो परेशानी बढ़ी है ना, वो मैं जानती हूँ। आज आप लोग देखते हैं कि मैं बाल खुले करती हूँ, बाल चेहरे पे क्रीम भी देखते हैं, काजल भी देखते हैं, लिपस्टिक भी देखते हैं, बट मैंने वो दिन भी देखा है ना दोस्तों कि इधर से लेके इधर तक पूरा मटमैला हो गई थी, पूरा बिल्कुल काली। जब न्यू बेबी बोर्न हुआ था बाबू, तो क्या मेरे पास इतना टाइम रहता था? और मैं क्या इतनी एक्टिव थी कि घर भी खाना भी बना लूँगी, बच्चों को भी देखूँगी, और छोटा सा बच्चा जिसको नौ टाइम नौ दस बार मैं तेल लगाती थी सिर्फ, पोटी टॉयलेट हर एक बार तुरंत तुरंत कौन करता था। और मेरा बॉडी भी बिल्कुल उस समय इतना सेफ में नहीं था, मैं खुद अपना बॉडी कैरी करने में मुझे इतना प्रॉब्लम होता था। मैंने कितनी बार इन लोगों से रिक्वेस्ट किया, इसके फैमिली से, इसके फैमिली मेम्बर से, कि मुझे एक इंसान की ज़रूरत है, प्लीज़ कोई आ जाइए। ठंड के दिन में, स्पेशली ठंड में मैं बुलाती थी। सबका साफ कहना, घर में गाय है, घर में जानवर है, घर में ये है, लेकिन कोई मुझे नहीं वैल्यू दिया, मेरे बच्चों को भी नहीं। अगर मैं मेरे हाल में मुझे लोग छोड़ दिए तो कभी मेरा भी तो वक्त आएगा, और आ गया है। आज मैं इतना बोल पा रही हूँ, मेरा वक्त है इसलिए बोल रही हूँ। बहुत लोगों को मिर्ची लगती है, जिनको मिर्ची लगती है लगे, अभी तो कुछ भी नहीं है। भगवान अगर ऐसा दिन दिखाए है तो ज़रूर अच्छा दिन दिखाएंगे, तब तुम लोग को और मिर्ची लगेगा। तो मेरा घर फाइनली बन गया है। और दूसरे के घर में मैं बहुत दिक्कत से रहती थी, सब लोग बोरिया बिस्तर उठा के निकल जाने को बोलते थे। मेरे मायके से भी मुझे निकाल दिया गया, मेरे ससुराल में मुझे एंट्री नहीं मिला। रेंट पे रहते रहते रेंटर का क्या हाल होता है आप में से अधिकतर लोग जानते हैं। और ख़ास करके जिसका हस्बैंड कोऑपरेटिव नहीं है ना, ये कहीं भी मुंह नहीं खोलता है। आप लोग जिस तरह से देखते हैं ना, ये बंदा वैसा ही है, बस इसको मुझे टोंट कसना रहता है और मुझे मुझसे उसको क्या मिलेगा, मुझे नीचा दिखा के, मुझे रुला करके खुद पाप का भागीदार बन रहा है और कुछ नहीं। आप में से कोई अगर आ करके आप लोग मुझे मार के भी चले जाओगे ना, ये बंदा कभी मेरे लिए नहीं खड़ा होगा, कभी नहीं खड़ा होगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने इसके साथ देखा है, इसीलिए मैं अपने आप अपनी लड़ाई में खुद लड़ती हूँ, खुद।
जब मेरे तरफ से कोई है ही नहीं वकालत करने वाला तो मुझे मेरी वकालत खुद ही करनी पड़ेगी। और अच्छी बात है, मैं इतनी हुई स्ट्रॉन्ग बना दिया गया है, मुझे ज़रूरत नहीं है कि मेरे लिए कोई बोले, मैं अपने लिए बहुत बोल लेती हूँ। और कसम से अब इतना बोल लेती हूँ ना कि सामने अगर कोई भी आ जाए ना, कोई भी, मैं उसके कान से खून निकाल दूँगी, क्योंकि मुझे अब हर एक तरह से बोलना आता है। नीचे गिर के बोलोगे तो मैं तुमसे भी ज़्यादा गिर जाऊँगी, सब तरह से दोगलाबाजी करोगे तो मैं तुमसे भी ज़्यादा दोगलाई करूँगी, लेकिन बोलना नहीं छोड़ूंगी। तो आज से मेरी सारे किस्से ख़त्म हो चुके हैं और कुछ कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो तभी मैं जग जाहिर करूँगी दोस्तों, जब फिर से कुछ सीन ऐसा क्रिएट होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें अब पर्सनल है। तो मैं चाहती हूँ कि पर्सनल, बिल्कुल पर्सनल है, पर्सनल अभी शेयर करने जैसा नहीं है। अगर मैं शेयर कर दूँगी तो बहुतों का घर बर्बाद हो जाएगा। यहाँ सिर्फ मेरा और मेरे पति का था तो मैं सारी चीज़ें रख दी हूँ, बट इसमें थर्ड का भी इन्वॉल्वमेंट है तो थर्ड का घर बर्बाद हो ये मैं अभी नहीं चाहती हूँ। बट इन फ्यूचर ज़रूरत पड़ेगा तो मैं आप सभी के सामने वो सारी बातें ज़रूर रखूँगी। और अब कल से मैं नेक्स्ट ब्लॉग का तैयारी करूँगी, अब कुछ कुछ अपना दिखाऊंगी, अपनी जर्नी दिखाऊंगी, क्योंकि जो होना था हो गया, उसको बदला नहीं जा सकता है। बट उम्मीद रखी जा सकती है कि मैं भी आगे कुछ अच्छा हो, और उम्मीद नहीं रखेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशानी आ जाएगा और फिर सीधे ये वाला दिन लाना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, आप सभी पॉजिटिव कमेंट करिए, थोड़ा मेरे अंदर एनर्जी भरिए, बहुत ज़्यादा एकदम एक्साइटमेंट ख़त्म है बिल्कुल। और बच्चे पै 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 सारा टाइम, बाबू बहुत दिक्कत करता है, बहुत ज़्यादा, एकदम बाथरूम में घुस जाएगा यहाँ वहाँ। क्या हो गया? हाँ सगुन दीदी क्या की? उस घर में क्या हाफ के जी और वन के जी आलू आता है, और, और सप्ताह भर बाद आप जब आलू का जिक्र करेंगे ना तो क्या बोला जाएगा पता है? अरे कल ही ना लाया था आलू, मतलब सप्ताह भर का अब बोला जाएगा कि कल ही ना लाया था आलू। बाबू जब भुजिया बनाते हैं ना, बाबू भुजिया खाता है, इसको इतना पसंद है ना कि मतलब दो कटोरी खा जाएगा कंटिन्यू। और भुजिया बनाने में कितना आलू, मतलब आलू ही तो लगता है, सिर्फ आलू ही रहता है, तो चलता कहाँ है। एक के जी आलू तो दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, फिर भी मैं चार पाँच दिन चला देती हूँ। लेकिन क्या कहिएगा, इसीलिए मैं बोलना छोड़ दी हूँ। सब्जी वब्जी कोई चीज़ लाया तो ठीक, नहीं लाया तो क्या करिएगा, मगर बच्चे हैं तो नहीं बोलने के बाद भी बोलना ही पड़ जाता है। अपने लिए आप कितना भी मैनेज करेंगे, बच्चों को मैनेज नहीं करवा सकते हैं ना। जब तक अपनी बात थी बस। यहाँ पे आप रूठ भी जाइएगा ना तो मनाने का ज़रूरत किसी को नहीं पड़ता है। तो क्या करिएगा, सबको गलती भी खुद ही करना है, इंटेंशन भी उसी को चाहिए, इज्जत भी उसी को चाहिए, सब कुछ चाहिए। लड़कियों का लाइफ में कुछ भी नहीं है, बस कंप्रोमाइज़ है।
बाय दोस्तों, गुड नाइट। मतलब हमारे लिए रात है, आप तो सुबह में मेरी वीडियो देखेंगे। बाय दोस्तों।